इसी तरीके से अगले केस हैं जिनको मैं कह रही हूं Subject केस। क्या कह रही हूं बच्चों? Subject case. अब वर्ब केस में वो छेड़छाड़ कर रहा था किसके साथ? वर्ब के साथ। Subject केस में वो छेड़छाड़ करेगा किसके साथ? Subject के साथ। किसके साथ? किसके साथ? ठीक है, खुल गई नींद, आ जाओ। Subject case point number one, हमें वो लिख के दे सकता है someone is asking for you। क्या लिखा? Someone is asking for you। ये जो समवन शब्द है बच्चों, इसको ग्रामर कहती है Indefinite Subject. क्या कहती है ग्रामर? Indefinite Subject. तो किताबों में मिलेगा Indefinite Subject केस, और उसमें होंगे बारह से तेरह शब्द, सारे बोल रही हूं सुन लेना। Someone, somebody, no one, nobody, anyone, anybody, everyone, everybody, something, nothing, anything, everything. सबने सुने होते हैं इसलिए सिर्फ बोल दिए हैं। इन सारे शब्दों के अलावा वी और दे ये भी इंडेफिनेट माने जाते हैं, क्योंकि वी में हमें नहीं पता डेफिनेटली कौन, और दे में भी हमें नहीं पता डेफिनेटली कौन। या एक शब्द आता है अकेला one, O N E one, उसमें भी हमें डेफिनेटली नहीं पता कौन। अरे जब तक नाम नहीं बताया हमें क्या पता कौन। तो जहां पे भी वो नाम नहीं बता रहा है, समवन का यूज कर रहा है, वन का यूज कर रहा है, नथिंग का यूज कर रहा है, एनीथिंग का यूज कर रहा है, तो हम समझ जाएंगे वो कौन सा केस है, Indefinite Subject केस। अब इन्हें इंडेफिनेट ही क्यों कहा गया है? सपोज करो आप अपने कमरे में बैठ के पढ़ाई कर रहे हो, कर लोगे सपोज? कमरे का दरवाजा है बंद, आप हो अंदर, बाहर से कोई दरवाजा खटखटा रहा है, क्या लाइन है? बाहर से कोई दरवाजे पर, इसकी english होगी someone is knocking at the door. क्या बिना दरवाजा खोले तुम्हें पता है कौन है? पर ये तो है कोई तो, इसीलिए इसे इंडेफिनेट कहते हैं। कोई तो है पर निश्चित तौर पे नहीं पता कौन है। तो जहां पे भी ऐसा शब्द लगा दोगे जो निश्चित तौर पे Subject को नहीं दिखा पाएगा, वो कौन सा कहलाएगा? Indefinite Subject कहलाएगा। और Indefinite Subject कभी भी पैसिव में लिखे नहीं जाते। Indefinite Subject कभी भी पैसिव में लिखे नहीं जाते। सिर्फ इतना ही सिखाना है, यानी कि पैसिव होगा you are being asked for, by someone लिखने की कोई जरूरत नहीं है, ये सिखा रही हूं। बाय समवन लिखने की कोई जरूरत नहीं।